स्वागत है आप सभी का competitive exams के इस सीरीज में। दोस्तों, आपने अपने डे टू डे लाइफ में जरूर फील किया होगा कि किस टाइप से गवर्नमेंट जॉब्स पाने के लिए कंपटीशन डे टू डे बढ़ता ही जा रहा है। गवर्नमेंट जॉब छोड़िए, प्राइवेट सेक्टर में इवन दो एंट्रेंस एग्जाम्स रखे जा रहे हैं तब जाके जॉब्स ऑफर किया जा रहा है। यानी कि अगर आप अपने ड्रीम जॉब को पाना चाहते हो, आप भी चाहते हो कि आप जाके आगे ऑफिसर बनो, आगे किसी बड़ी पोस्ट पे जाओ, तो नीड ऑफ द आवर यही है कि आपको अभी से प्रिपेयर करना पड़ेगा अपने आप को, तब जाके आप एग्जाम्स क्रैक कर पाओगे, वन डे एग्जाम्स। चाहे आपको SSC CGL देना हो, CHSL देना हो, या फिर मनचाही अपनी यूनिवर्सिटी में एडमिट करवाना हो अपने आप को, इवन तो वहाँ पे भी आपको एंट्रेंस एग्जाम्स जो है फेस करने पड़ेंगे। यानी कि हमें कहीं ना कहीं प्रिपेयर करना पड़ेगा अपने आप को, हम किसी भी लेवल पे हैं। तो HinKhoj आपकी मदद करेगा इसी चीज़ में। We are starting our competitive exams batch from twentieth November twenty twenty. और इसी चीज़ के साथ जो है मैं आज के इस टॉपिक को जो है आप लोगों को समझाऊंगा। आज का टॉपिक यही है present perfect tense. Even though मैं पिछली दो वीडियोस में आपको बता चुका हूँ hidden facts and important facts about your present indefinite tense, जिसे आप सिंपल प्रेजेंट भी बोलते हो, Present Continuous Tense, ठीक है, वो दो चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Present Perfect Tense की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सीखेंगे एक बहुत unique facts present perfect tense के बारे में।
रोज नए तरीके से वीडियो के जरिए अंग्रेजी सीखने के लिए HinKhoj चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।
तो आइए स्टार्ट करते हैं। बहुत ही इजी है वैसे ये टेंस, लेकिन हम अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं किसके लिए, competitive exams के लिए। यानी कि इजी इजी चीज़ें हम नहीं करेंगे। ऑलरेडी बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जिन्होंने इजी इजी पढ़ा रखा है, हम क्या यही चीज़ रिपीट करेंगे? नहीं। कहीं ना कहीं आप इस वीडियो में आए हो तो आपको एक यूनिक चीज़ मिलनी चाहिए। तो हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में पहले। ये टेंस जो है आपका पास्ट और प्रेजेंट दोनों का जो है अमालगमेशन है, मतलब मिक्सचर है। फॉर एग्जांपल आप कहते हो मैं खाना खा चुका हूँ, यू हैव ईटन ऑलरेडी, मतलब पास्ट की बात हो गई है, लेकिन इसका अच्छा खासा लिंक है प्रेजेंट के साथ, क्योंकि आपने रिसेंटली फिनिश किया अपने खाने को। बाकी हम बात करते हैं कि एग्जाम्स में किस टाइप से क्वेश्चन आते हैं। हम मीठी मीठी बातें नहीं करेंगे बिल्कुल भी। मेन चीज़ है हमारा competitive exams. तो देखिए क्या होगा, देखिए आप क्या कहते हो, क्वेश्चन किस टाइप से पूछा जाता है, मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूं एक। मान लीजिए ये आ गया question, he ate his food recently, he ate his food recently, उसने हाल ही में अपना जो है खाना खत्म किया है, he ate his food recently, है ना। तो ये क्वेश्चन ये बताओ, मैं पूछता हूं कि इसमें जो है एरर है, अब एरर कहाँ पे है, इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है। यानी कि एरर स्पॉटिंग का क्वेश्चन पूछा जाता है। किसका? एरर स्पॉटिंग का, कि भाई एरर छांट दो। अब एरर अगर छांट दिया तो उसे इंप्रूव भी कर दो, तो इंप्रूविंग का भी क्वेश्चन आ जाता है, इंप्रूवमेंट करने का, ठीक है। तो इस टाइप से जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और कई बार सिर्फ ऐसा पूछ लेता है कि भाई जो पार्ट गलत है उसे अंडरलाइन कर दो, ठीक है।
तो इस टाइप से क्वेश्चन जो है एमसीक्यू बेस में आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो अभी आपको क्या करना है, मान लीजिए यहाँ पे ऐसा है कि he ate his food recently, आप कहोगे कि सेंटेंस सही है, उसने हाल ही में अपना खाना खाया, पास्ट इंडेफिनिट बन रहा है, एट लगा दिया मैंने, तो यहाँ पे गलत क्या है, गलत क्या है? तो गलत है यहाँ पे देखिए क्यों गलत है ये, क्योंकि रिसेंटली जब आ जाता है ना, जब रिसेंटली वर्ड आपको दिख जाए रिसेंटली, तो यानी कि वो उसका प्रेजेंट से अच्छा खासा नाता है, यानी कि जब कोई चीज़ पास्ट की बात शो कर रही हो और उसमें प्रेजेंट में ही वो जस्ट अभी फिनिश हुआ है, प्रेजेंट में भी, यानी कि पास्ट और प्रेजेंट मैंने अभी कहा था जब अमालगमेशन हो, दोनों का मिक्सचर हो, तो आपका Present Perfect Tense होता है इस्तेमाल। तो आपने यहाँ पे तो पास्ट इंडेफिनिट लगा रखा है, यानी कि ये चीज़ गलत है। तो यहाँ पे एट ना के क्या आएगा, अब एरर तो हमने स्पॉट कर लिया कि भाई ये वाला पार्ट गलत है। अब इंप्रूवमेंट की बात आती है तो ही हैज़ ईटन आएगा, ठीक है, he has eaten his food recently. तो इस टाइप से जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हमें सीखना है कि हमें कैसे पता चला कि रिसेंटली आते ही प्रेजेंट परफेक्ट बनाना है, ठीक है, ये चीज़ हमें सीखना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल भी आसान चीज़ें हम नहीं सीखेंगे, हम सीखेंगे अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं competitive exams के लिए, यानी कि हमें इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए पढ़ना है, ठीक है। आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैंने आप लोगों के लिए कुछ वर्ड्स नोट कर दिए हैं। ये वर्ड्स आपको हिंट करेंगे कि आपको परफेक्ट टेंस यूज करना है। फॉर एग्जाम्पल मैंने एट को हटा के हैज ईटन क्यों किया, रिसेंटली के कारण। रिसेंटली ने मेरे को बताया कि आपको प्रेजेंट परफेक्ट यूज करना है। कोई और सेंटेंस किसी और टेंस का आप यूज करोगे सेंटेंस में तो वो गलत होगा और उसी को आपको इंप्रूव करना है, ठीक है। जल्दी से एक बार मीनिंग देख लीजिए। जस्ट मतलब अभी अभी, ठीक है, तो just I have eaten my food, मैंने अभी अभी अपना खाना खत्म किया है। टिल अब, येट मतलब अब तक, येट अब तक, yet I have not done my homework, मैंने अभी तक अपना होमवर्क नहीं किया है। ऑलरेडी पहले ही, already I have done my homework. Lately और रिसेंटली आपका हाल ही में के लिए यूज होता है, हाल ही में, रिसेंटली, ठीक है। तो recently we have gone to Mumbai. So far अब तक, एवर कभी, ever you have been to Mumbai, क्या तुम कभी मुंबई गए हो? तो ये आपने सारे वर्ड्स देख लिए जो कि आपको हिंट करेंगे कि भाई परफेक्ट यूज करना है आपको, ठीक है। इसके अलावा ये एक सेंटेंस होता है, एक सेंटेंस का स्ट्रक्चर अगर आपको इस टाइप से दिख जाए तो वो भी आपका परफेक्ट ही यूज करेगा। देखिए कैसे, मैं कहता हूं this is the first time, ठीक है, that I have drunk a new kind of juice, ठीक है, कि भाई ये पहली बार ऐसा है कि that this is the first time, ये आपको एक्सप्रेशन यही वाला मिल गया, this is the first time, यानी कि जब भी इस टाइप का कोई आपको सेंटेंस मिले ना तो आप याद रखना कि आपका जो है प्रेजेंट परफेक्ट इस्तेमाल होता है। देखिए हैव ड्रंक, हैव के साथ वर्ब की third form, drink drunk drunk, तो I have drunk a new kind of juice, यानी कि यहाँ पे आपका प्रेजेंट परफेक्ट यूज होता है जब भी इस टाइप का पैटर्न आपको दिख जाए सेंटेंस में, ठीक है। आगे बढ़े और नई नई यूनिक चीजें सीखें इसके बारे में।
तो देखिए मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे कुछ वर्ड्स लिखे हैं, इनका एक स्पेसिफिक यूज़ है जो कि यहाँ पे यूज़ होगा इस सेंटेंस को करेक्ट करने में के लिए। यहाँ पे ये जो सेंटेंस है ये गलत है, इसको करेक्ट करना है हमें, लेकिन उससे पहले हमें कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए पॉइंट ऑफ टाइम का। ये नया कॉन्सेप्ट है, आप जरूर सीखिए इसको ध्यान से। देखिए टाइम की जब बात करते हैं tenses में तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, यही बताता है कि प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर जो भी है, ठीक है। और टाइम जो है फ्रेम तीन टाइप में फ्रेम में टूटता है, या फिर तो पीरियड ऑफ टाइम होगा, पॉइंट ऑफ टाइम, या फिर expression of time. Point of time क्या है? देखिए पीरियड तो आपको पता चल गया कि दो घंटे तीन घंटे, क्योंकि आप देखिए मान लीजिए टाइम है आपके पास पूरा ये, ठीक है, ये घड़ी है, तो यहाँ पे अगर मैं कहूँ कि दो बजे ढूंढ के दिखा दो तो आप करेक्ट बोल दोगे कि ये रहा दो बजे हैं, ये है दो बजे वाली सुई और ये बज गए दो, ठीक है, ये दो बजे वाली निडल है। लेकिन अगर मैं कहता हूँ कि दो घंटे ढूंढ के दिखा दो घड़ी में, आप ढूंढ नहीं पाओगे। दो घंटे कभी ढूंढा जाएगा घड़ी में? दो घंटे तो आप बताओगे कि भाई तीन से पाँच तो दो घंटे हुए, दो घंटे को आप ढूंढ नहीं सकते। तो वही चीज़ है, जिस चीज़ को आप पॉइंट कर दो, जैसे दो बजे, ये रहा दो बज गए, तो ये पॉइंट ऑफ टाइम है। जिस चीज़ को ढूंढ ही ना पाओ घड़ी में तो वो तो पीरियड ऑफ टाइम हो गया। जैसे दो घंटे, दो साल, दस साल, बीस साल, ये तो पीरियड है ना। बीस साल आप थोड़ी ना ढूंढ पाओगे कैलेंडर में। हाँ, अगर मैं कहता हूँ ट्वेंटी ट्वेंटी ढूंढ के दिखाओ, ढूंढ लोगे आप। मैं कहता हूँ थर्टी जुलाई ढूंढ के दिखाओ तो ढूंढ लोगे। तो ये सारे पॉइंट ऑफ टाइम है। अगर आप कहते हो दस साल तो ये तो पीरियड है, तो वो पीरियड ऑफ टाइम बन जाएगा, ठीक है। तो ये पॉइंट्स जो है आपके, ये पॉइंट ऑफ टाइम शो करते हैं। तो अगर आप किसी सेंटेंस में अगर देखते हो इसमें, जैसे मान लीजिए प्रेजेंट परफेक्ट के साथ अगर पॉइंट ऑफ टाइम वाला कोई वर्ड मिल जाए, हैज़ रिटर्न और एगो मिल जाए, तो ये गलत है। ये गलत है। कैसे गलत है? यूँ ये कहता है कि भाई Present Perfect Tense आपको लगाना है, लेकिन अगर उसके साथ कोई पॉइंट ऑफ टाइम वाला वर्ड जोड़ दोगे ना, पॉइंट ऑफ टाइम वाला वर्ड जोड़ दोगे, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट नहीं रह जाएगा, फिर क्या बन जाएगा? क्या बन जाएगा जल्दी बोलिए अगर आपको आता है तो। पास्ट इंडेफिनिट बन जाएगा, यानी कि सिंपल पास्ट वर्ब की सेकंड फॉर्म वाला टेंस बन जाएगा। तो यहाँ पे तो ये गलती है हमारी, ये बनेगा आपका। अब आप कहोगे कि चेंज क्यों हुआ सर, ये टेंस कैसे चेंज हुआ? देखिए आपने जब कह दिया, मान लीजिए यहाँ पे क्या लगा हुआ है एगो, और एगो क्या है आपका पॉइंट ऑफ टाइम है, और इसने कहा कि प्रेजेंट परफेक्ट के साथ जब आपको पॉइंट ऑफ टाइम वाला कोई वर्ड यूज़ करना हो तो वो पास्ट इंडेफिनिट बन जाता है। तो रीज़न क्या है? क्योंकि एगो ने बता दिया ये पास्ट की बात है, दो दिन पहले ही आ चुका है, यानी कि वो चीज़ अब क्या चेंज हो गई, किसमें, पास्ट में चेंज हो गई। क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट तो हाल की चीज़ों के लिए यूज़ होता है ना, जिसका कोई नाता है प्रेजेंट के साथ। ये तो एगो लगा के आपने तो पास्ट बना दिया, तो पास्ट बना दिया तो भाई पास्ट ही बनाओ, फिर प्रेजेंट क्यों रख रहे हो? ये है कॉन्सेप्ट, समझ आया? कोई बताता नहीं है जनरली इन चीज़ों को, तो ध्यान से समझिए, क्योंकि हमें जो है कॉन्सेप्ट भी बनाना है और अपने आप को प्रिपेयर भी, प्रिपेयर भी करना है competitive exams के लिए। तो हैज़ रिटर्न नहीं होगा, पास्ट इंडेफिनिट बनाने को बोल रहा है तो रिटर्न कर दीजिए। सेकंड फॉर्म रिटर्न होता है ना, तो ही return two days ago, two days ago, और ये इस टाइप से फिनिश हो गया, ठीक है। तो मैं अभी जो है चार एग्जाम्पल्स लिखूंगा, चार में से मैं दो करवाऊंगा आपको इसी वीडियो में और दो आपको जो है होमवर्क के लिए दूंगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं एक बार।
तो ये रहे कुछ एग्जाम्पल्स जो कि मैंने आप लोगों के लिए लिखे हैं। आपको दो एग्जाम्पल्स मैं करवाऊंगा और दो आपको एज अ होमवर्क करने हैं, इनको करेक्ट करना है अगर इनमें गलती है तो, ठीक है। दो मैं करवाता हूँ, दो में से मैंने पहले को जो है मार्क कर रखा है क्योंकि इसका कॉन्सेप्ट जो है आपको मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया था प्रेजेंट इंडेफिनिट वाले में। यानी कि देखिए इसको पढ़िए, he knows me for two years. पढ़ने में अच्छा लग रहा होगा कि वो मुझे दो साल से जानता है, ता है, ता है तो भाई नोज लगाया है, क्या गलती है, प्रेजेंट इंडेफिनिट लगाया है। लेकिन याद कीजिए मैंने कहा था जब प्रेजेंट इंडेफिनिट के साथ एक्सप्रेशन ऑफ टाइम आ जाए, यानी कि फॉर टू ईयर्स, ये क्या है, सिंस और फोर और उसके बाद टाइम जब लग जाता है तो क्या कहलाता है, एक्सप्रेशन ऑफ टाइम। तो जब भी प्रेजेंट इंडेफिनिट के साथ एक्सप्रेशन ऑफ टाइम लग जाता है ना, तो फिर वो प्रेजेंट इंडेफिनिट नहीं बनता, क्या बनता है, प्रेजेंट परफेक्ट बनता है। तो ये तो गलत है, तो यहाँ पे क्या आएगा, he has known, he has known, he has known. ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक, लिंक है, आप जरूर जाके वो वाली वीडियो देखिए। सेकंड एग्जाम्पल मेरे को करवाना है और थर्ड और फोर्थ आपको घर से करके लाना है, ठीक है। तो I ate my food recently, अभी आ, आपको मैंने थोड़ी देर पहले वीडियो में बताया था पीछे कि रिसेंटली दिख जाए आपको या फिर, अ, एवर दिख जाए आपको, ऑलरेडी दिख जाए, जस्ट दिख जाए, तो वहाँ पे क्या आता है, प्रेजेंट परफेक्ट बनता है आपका। तो यहाँ पे क्या लगा रखा है मैंने, एट, पास्ट इंडेफिनिट, गलत है, काटिए इसे, क्या बनेगा, I has eaten my food, has eaten आएगा यहाँ पे, सॉरी हैव ईटन, आई के साथ हैव आता है ना, हैज थोड़ी आएगा, I have eaten my food, I have eaten my food recently. तो ये आपके दो होमवर्क हो गए। He has gone yesterday, yesterday आ गया, point of time, present perfect के साथ अगर पॉइंट ऑफ टाइम आ जाए तो क्या बनता है, खुद करिए आप, मैं नहीं बताऊंगा आगे। तो ever you is been to Mumbai, sentence सही है, देखिएगा सही है तो ठीक है, और गलत है तो इसको करेक्ट कीजिएगा। तो बाकी मैं हिंट के लिए चलिए बता देता हूँ, दोनों सेंटेंस जो है गलत हैं, आपको करेक्ट करने हैं। तो ये दोनों आपके हो गए होमवर्क, ठीक है। बाकी वीडियो कैसे लगी आप जरूर जो है थम्स अप करके बताइए, लाइक कीजिएगा वीडियो को अगर मेरी मेहनत आपको पसंद आई तो। इसके अलावा अगर आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स यूज़ करते हो तो HinKhoj को फॉलो कीजिए, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पेज पे, नमस्ते इंग्लिश ऐप को डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से, फ्री कोर्सेज हैं वहाँ पे, एंजॉय कीजिए उनका, ठीक है। बीस अब, आ, नवंबर से जो है अपना कोर्स स्टार्ट हो रहा है, होप सो कि आप लोग उसे ज्वाइन करोगे, सीखोगे, अपने आप को प्रिपेयर करोगे अभी से और competitive exams के लिए अपने आप को तैयार करोगे, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही, will meet you in the next session. Subscribe करते हुए आगे बढ़िएगा, चैनल को लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।